Hello friends, welcome to my channel जय माता दी। इस वीडियो में आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अहोई अष्टमी व्रत की पूजा विधि। अहोई अष्टमी का व्रत माताएं संतान प्राप्ति के लिए और संतान की लंबी आयु के लिए रखती हैं। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत करती हैं और अहोई माता की विधि विधान से सच्चे मन से पूजा करती हैं। अहोई माता की पूजा के लिए सबसे पहले हमें चौकी या फिर पटला लेना है। उस पर आप लाल या पीला कपड़ा बिछा लें, अगर हो सके तो आप लाल ही बिछाइएगा। और उसके बाद एक अहोई माता का फोटो या फिर कैलेंडर आप ले लीजिए। ये कैलेंडर कई तरह के अहोई माता के मिलते हैं, तो आपको जैसा मिल जाए आप वो ले लें। माता रानी को आप फूलों का, गेहूं का या फिर चावल का आसन दे दें। मैंने यहाँ पे माता रानी को फूलों का आसन दिया है। अब हम करवे की स्थापना करेंगे। यहाँ पे मैं दो करवों की स्थापना करूंगी। जहाँ पर दो करवे रखे जाते हैं उसे दो गढ़ बोला जाता है। तो मैं चावल के ऊपर दो करवों की स्थापना कर दूंगी। मेरे यहाँ दोनों करवों में जल भरा जाता है। किसी के यहाँ एक करवे में जल भरा जाता है और एक करवे में गेहूं भरे जाते हैं। तो मैंने दोनों करवों में जल भरा हुआ है और ये वही करवे होते हैं जो हम करवा चौथ की पूजा में यूज करते हैं। बस आपके ये करवे झूठे नहीं होने चाहिए। यदि आपके ये करवे झूठे हो गए हैं तो आपको नए करवे की स्थापना करनी चाहिए या फिर आप जल के कलश की भी स्थापना कर सकते हैं। और इस करवे के जल से छोटी दिवाली वाले दिन परिवार के सभी लोग अपने नहाने के जल में थोड़ा-थोड़ा जल मिला करके नहाते हैं। अब हमने भगवान गणेश की स्थापना कर दी है। मेरे फोटो में भगवान गणेश नहीं है। यदि आपके फोटो में भगवान गणेश हैं तो आपको अलग से स्थापना करने की जरूरत नहीं है। आप कैलेंडर में भी भगवान गणेश की पूजा कर सकते हैं। अब हमने एक जल का कलश लिया है जिस पर मैंने मौली पहले से ही बांध कर रखी है। ये जल का कलश वो है जिससे हम शाम को पूजा करने के बाद तारों को अर्घ देते हैं। अहोई अष्टमी की पूजा में चांद को अर्घ नहीं दिया जाता है, तारों को अर्घ दिया जाता है। अब हम माता के सामने गेहूं की एक ढेरी लगा लेंगे जिस पर हम एक दीपक की स्थापना करेंगे। ये दीपक आप मिट्टी का भी ले सकते हैं, पीतल का भी ले सकते हैं और ये दीपक आप घी का भी बना सकते हैं और तिल के तेल का भी बना करके जला सकते हैं। मैंने यहाँ पे घी का दीपक लिया हुआ है जिसे मैंने जला दिया है, क्योंकि कोई भी पूजा आरंभ करते हैं तो सबसे पहले दीपक जलाया जाता है, भगवान को धूप दीप दिखाते हैं, तब पूजा आरंभ करते हैं। अहोई अष्टमी की पूजा हो या फिर कोई भी पूजा हो, सबसे पहले हम भगवान गणेश का आवाहन करते हैं, उसके बाद कोई भी पूजा आरंभ करते हैं। भगवान गणेश की अक्षत से, चंदन से और लाल कुमकुम से पूजा करनी चाहिए, कुछ दक्षिणा अर्पित करनी चाहिए और भगवान की प्रिय चीज धूप खास हमें भगवान गणेश को जरूर से अर्पित करनी चाहिए। पुष्प चढ़ाएंगे, कुछ गेहूं के दाने चढ़ाएंगे और उसके बाद हम भगवान गणेश को एक जनेऊ अर्पित करेंगे। आप ये जनेऊ रेडीमेड जो बाजार में मिलता है वो भी चढ़ा सकते हैं, वरना आप इस तरह से कच्चे सूत से जनेऊ बनाकर भी भगवान को अर्पित कर सकते हैं। अहोई माता की पूजा करने से माता पार्वती अपने पुत्रों की तरह ही आपके बच्चों की रक्षा करती हैं और उन्हें चिरंजीव होने का आशीर्वाद देती हैं, साथ ही उन्हें जीवन में सफलता भी प्रदान करती हैं। इस तरह से हमने दीपक का भी पूजन कर दिया है, पुष्प अर्पित कर दिए हैं। अब हमने जो जल का कलश लिया है इसमें थोड़ी सी शक्कर डालेंगे, आप बतासा भी डाल सकते हैं, कुछ अक्षत डालेंगे और लाल कुमकुम डालेंगे, एक फूल डालेंगे। इस तरह से अहोई माता की शाम की पूजा के लिए ये जल का कलश तैयार हो जाता है और इस पर कुमकुम से हम एक स्वास्तिक का चिन्ह बना देंगे। और इस कलश की भी हमें पूजा करनी है क्योंकि इसी से हम शाम को तारों को अर्घ देने वाले हैं। अब हम अहोई माता की पूजा करेंगे। इस कैलेंडर में जितने भी देवी देवता बने हुए हैं, खेल खिलौने बने हुए हैं, उन सब की हमें अक्षत से और कुमकुम से पूजा करनी है। अहोई माता का पर्व कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी को रखा जाता है और यह करवा चौथ के तीन दिन बाद रखा जाता है। इस वर्ष यह व्रत 28 अक्टूबर दिन गुरुवार को पड़ रहा है, तो उस दिन हमें अहोई माता का व्रत रखना है और पूजा करनी है। अब हम अहोई माता को एक लाल चुनरी उड़ा देंगे। यदि आपके पास चुनरी नहीं है तो आप वस्त्र के रूप में मौली भी माता रानी को अर्पित कर सकते हैं। अहोई माता की पूजा में जो हमने दो करवे रखे हैं इनका भी हमें पूजन करना है और अहोई माता को दक्षिणा स्वरूप कुछ पैसे हम अर्पित कर देंगे। दक्षिणा रखने से हमारी पूजा में जो कमी रह जाती है वो पूरी हो जाती है। अब हम कोई भी ऋतुफल माता को भोग में रख देंगे। उसके बाद हम माता रानी को भोग लगाएंगे। अहोई अष्टमी की पूजा में विशेष रूप से पूड़ी, पुआ और हलवे का भोग लगाया जाता है। अब हम निकालेंगे बायना। बायने में मैंने एक साड़ी, कुछ सुहाग का सामान लिया है जो हम माता रानी के सामने रख देंगे। बाद में ये बायना हम अपनी सास को, अपनी जेठानी को या फिर आप किसी ब्राह्मण महिला को भी दे सकते हैं। बायने में दक्षिणा स्वरूप कुछ पैसे अवश्य से रखने चाहिए। सारी पूजा कर लेने के बाद हमें अहोई अष्टमी व्रत की कथा अवश्य से पढ़नी चाहिए। इस तरह की मार्केट में पुस्तक मिल जाती है व्रत कथा की, नहीं तो आप कैलेंडर में भी नीचे कथा लिखी होती है उसमें से देखकर भी पढ़ सकते हैं। अब हाथ में हम गेहूं के आठ दाने लेंगे, एक पुष्प लेंगे और हम अहोई अष्टमी व्रत की कथा सुनेंगे। आपको पूजा करते हुए अपने बच्चों को भी पास में बिठाना चाहिए और सारी पूजा कर लेने के बाद उनका तिलक करना चाहिए। प्रसाद में जो हमने पूड़ी पुआ रखे हैं वो भी उन्हें हमें प्रसाद में देना चाहिए। इस वीडियो में मैंने आपके साथ व्रत कथा को शेयर नहीं किया है, इसका वीडियो आपको अलग से मेरे चैनल पर मिल जाएगा। सारी कथा पढ़ लेने के बाद गेहूं के दाने और पुष्प को हम माता के चरणों में समर्पित कर देंगे और अपनी भूल चूक के लिए माता रानी से हम क्षमा मांगेंगे। अब हम आरती के लिए एक घी का दीपक जलाएंगे और अहोई माता की आरती करेंगे। सबसे पहले हमें भगवान गणेश की आरती करनी है, उसके बाद हमें अहोई माता की आरती करनी है। अहोई माता की आपको आरती नहीं आती हो तो आप माता पार्वती की आरती कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अहोई माता की एक माला भी बनाई जाती है जिसमें दो चांदी के मोती और इस तरह का अहोई माता का पेंडल पड़ता है और अहोई माता के इस माला में चांदी के मोती डाले जाते हैं। जितनी आपकी संतान होती है उनके हिसाब से दो दो मोती डाले जाते हैं। यदि आपके परिवार में किसी बच्चे का जन्म हुआ है या किसी की शादी हुई है तो उस साल भी दो मोती उनके नाम के इस माला में डाले जाते हैं। फ्रेंड्स, मेरे पास अहोई माता की माला नहीं है तो मैंने इसलिए पूजा में नहीं रखी है। आपके पास हो तो आप अवश्य रखिएगा। अहोई माता की इस माला की भी कुमकुम से, अक्षत से और पुष्प से पूजा की जाती है। जब आप अहोई माता की पूजा कर लेंगे, माला की पूजा कर लेंगे, तो आपको इस माला को अपने गले में धारण करना है और दिवाली के बाद इस माला को किसी भी शुभ दिन देख करके उतार करके इसकी पूजा करके खीर पूड़ी से, दाल चावल से इसे जिमा करके किसी अच्छी सेफ जगह पर रख दिया जाता है। यदि आप किसी कारणवश इस माला को नहीं बनवा पाए हैं तो आप बिना माला के अहोई माता की फोटो की पूजा करके भी इस व्रत का फल प्राप्त कर सकते हैं। सारी पूजा कर लेने के बाद शाम को तारों को अर्घ्य देने के बाद आप अपना व्रत खोल सकते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ मैंने इस वीडियो में अहोई अष्टमी व्रत की सारी जानकारी आप लोगों को दे दी है। यदि आपके कोई सवाल हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप लोगों को मेरा यह वीडियो कैसा लगा यह भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अहोई अष्टमी व्रत की चौकी आपको किस तरह से बढ़ानी चाहिए इसका भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी।
यदि आप मेरे चैनल poonamkiaastha पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके। बोलिए अहोई माता की जय। कमेंट बॉक्स में अहोई माता की जय जरूर लिखिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स।